अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ kali mirch chicken with white rich gravy बनाने की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही इजी और क्विक रेसिपी है। घर में कोई भी पार्टी हो, कोई भी ओकेज़न हो या फिर कोई स्पेशल डे हो, अपने घर वालों के लिए कुछ स्पेशल बनाना हो तो बहुत ही इंस्टेंटली बहुत ही शानदार ये रेसिपी आप झटपट से बना सकते हैं और घर में सभी की फेवरेट बनने वाली है। आप इसको एक बार बना लेंगे तो सब बार बार डिमांड करेंगे कि यही रेसिपी आप फिर से बनाएं। तो चलिए देख लेते हैं kali mirch chicken with white gravy हम किस तरह से बनाएंगे। सबसे पहले हम एक टेबलस्पून काली मिर्च लेंगे और इसको दरदरा सा कूट लेंगे। मैं इसको कूट रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो मिक्सी में दरदरा पीस सकते हैं, फ़ाइन नहीं पीसना है, इस बात का ध्यान रखना है। इसको दरदरी साइड पर रखना है, मतलब इसका फ़ाइन पाउडर मत बनाइएगा। ये देखिए इस तरह से कोर्स इसका एक पाउडर बना लीजिएगा और इसको एक साइड में रख दीजिएगा। अब यहाँ पर kali mirch chicken बनाने के लिए मैं बोनलेस चिकन यूज़ कर रही हूँ, लेकिन आप बोन्स के साथ भी चिकन को यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने वन के जी यहाँ पर बोनलेस चिकन लिया हुआ है। इसमें हम डाल देंगे दही। तो दही मैं डाल रही हूँ इसमें तकरीबन 300 ग्राम। कप में मेज़र करेंगे तो एक कप और वन बाय फोर कप ये दही है। ये दही ताज़ा है, एकदम फ्रेश, खट्टा मीठा नहीं है, फ्रेश दही लीजिएगा। और अब इसमें नमक डाल देंगे। तो मैं वन एंड हाफ़ टी स्पून के करीब इसमें नमक डाल रही हूँ। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक एडजस्ट कर सकते हैं। और एक टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे। जो अभी हमने काली मिर्च कूटी है उसमें से एक टीस्पून लेंगे और इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको मिला देंगे और टाइम की सहूलियत के हिसाब से मैरिनेट कर लेंगे। कम से कम 15-20 मिनट के लिए तो मैरिनेट कर ही लीजिएगा, और अगर टाइम ज़्यादा है तो एक दो घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट भी आप मैरिनेट इसको कर सकते हैं। मैरिनेट करने से चिकन जो है वो ज़्यादा जूसी और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है, तो बस यही डिफरेंस आता है ज़्यादा देर तक मैरिनेट करने का। तो चलिए अब इसको पकाना शुरू करते हैं। एक पैन में आधा कप मैंने तेल गरम कर लिया है। इसमें एक से दो tbsp butter डाल देंगे। butter डालने से टेस्ट बढ़ जाएगा, लेकिन आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। इसके साथ इसमें डालेंगे वन एंड हाफ़ कप प्याज, जो कि तीन मीडियम साइज़ की प्याज हैं। इनको मैंने रफली ही चॉप किया है, बहुत फाइन चॉप नहीं किया है। बीस बाईस इसमें साबुत काजू हैं, टूटे हुए हैं तो बत्तीस चौंतीस ले लीजिएगा। और चार पांच हरी मिर्च ले लेंगे और इनको हमें फ्राई कर लेना है। आ, बस थोड़ी देर फ्राई करेंगे, सिंपली प्याज को हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। आ, हमें इसका कलर नहीं बदलना है, सिर्फ प्याज को सॉफ्ट कर लेना है। इससे क्या होता है, प्याज की जो मिठास है वो ख़त्म हो जाती है। तो ये देखिए यहाँ पर प्याज को मैंने सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लिया है। अब हमें इसको निकाल लेना है। क्योंकि हम वाइट ग्रेवी बना रहे हैं इसलिए हम प्याज का रंग नहीं बदलेंगे। अगर आप इसको गोल्डन फ्राई कर देंगे तो फिर जो आपकी ग्रेवी बनेगी वो पिंकिश हो जाएगी। तो प्याज को सफ़ेद ही साइड पर रखेंगे, जिससे कि हमारी जो ग्रेवी है वो सफ़ेद ही बनेगी, वाइट ही बनेगी। तो यहाँ से मैंने प्याज और काजू सब निकाल लिए हैं। अब हमें इसी तेल में डाल देने हैं कुछ साबुत गरम मसाले, जिसमें दो इंच का दालचीनी का टुकड़ा, चार पाँच छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची और पाँच छः लौंग हैं। तो ये गरम मसाले इसमें चले जाएंगे।
और इसी के साथ इसमें जाएगा अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो दो टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट और दो टेबल स्पून अदरक का पेस्ट मैं इसमें डालूँगी। और हल्का सा अदरक और लहसुन के पेस्ट को हम फ्राई कर लेंगे, जिससे कि जो इसकी कच्ची स्मेल है वो रिमूव हो जाएगी। तो दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई कर लेते हैं। और इधर हमने प्याज, काजू और हरी मिर्च जो निकाली है, इसको हमें मिक्सी के जार में डालना है और इसका एकदम फाइन पेस्ट बना लेना है। थोड़ा सा पानी डालकर इसको एकदम स्मूथली ग्राइंड कर लीजिएगा, बिल्कुल फाइन पेस्ट इसका बना लीजिएगा इस तरह से जैसे कि मैंने बनाया है। और अब इसको फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे इस मसाले को चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर। जब हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन जाएगा, हम इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन डाल देंगे। और अब हमें इसको चिकन के साथ भी अच्छी तरह से भून लेना है। सात से आठ मिनट के लिए हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से चलाते हुए इसको भून लेंगे। तो जैसे जैसे भुनता जाएगा, ये जो आपको पिंकिश सा चिकन दिख रहा है, ये ऑफ वाइट कलर का होता जाएगा। सात से आठ मिनट के लिए अच्छी तरह से इसको भून लेते हैं। जब तक चिकन नहीं भुन जाता है और तेल सरफेस पर नहीं आ जाता है, तब तक इसको भून लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चिकन खूब अच्छी तरह से भुन चुका है और ग्रेवी ने तेल भी रिलीज़ कर दिया है। अब हमें चिकन को गला लेना है, तो मैं इसमें वन बाय फोर कप के करीब पानी डाल रही हूँ। मैंने वही बोल यूज़ कर लिया था जिसमें मैंने चिकन को मैरिनेट किया था, इसलिए जो पानी है थोड़ा सा आपको वाइटिश दिख रहा होगा। थोड़ा ही पानी इसमें डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि ये ग्रेवी गाढ़ी साइड पर बनती है। तो मैंने तकरीबन 80 से 90 एम एल इसमें पानी डाला है। अब इसको धीमी आंच पर गला लेते हैं, क्योंकि ये बोनलेस चिकन है तो ये जल्दी गल जाएगा। 12 से 15 मिनट में धीमी आंच पर ये गल जाएगा। लेकिन अगर आप चिकन बोन्स के साथ यूज़ कर रहे हैं तो धीमी आंच पर 20 से 25 मिनट के लिए आप इसको गला लीजिएगा। बोन्स के साथ यूज़ कर रहे हैं तो पानी भी थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा ताकि ये नीचे ना लगे। लो फ्लेम पर मैंने इसको 12 से 15 मिनट के लिए पकाया है और हमारा चिकन यहाँ पर गल चुका है। और आप इसकी कंसिस्टेंसी और स्मूथनेस देख सकते हैं, कितना क्रीमी इसका टेक्सचर आया है। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स और ऐड कर लेते हैं। तो जो हमने काली मिर्च ली थी वो हम इसमें डाल देते हैं, कुटी हुई काली मिर्च। और साथ में मैंने इसमें आधा टीस्पून छोटी इलायची का पाउडर भी डाला है, जिससे कि इसका टेस्ट और खुशबू और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। और इसी के साथ इसमें डालेंगे वन बाय फोर कप के करीब fresh cream या फिर दूध के ऊपर जमी हुई मलाई। तो इससे इसका जो टेक्सचर है वो और भी ज़्यादा क्रीमी हो जाएगा। थोड़े से इसमें हरे धनिए के पत्ते डाल देते हैं। और क्योंकि हमने इसमें क्रीम डाली है तो ढककर धीमी आंच पर इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए और पका लेते हैं, जिससे कि जो हमने क्रीम इसमें डाली है वो भी पक जाएगी। बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाते हैं क्रीम डालने के बाद, बस एक से डेढ़ मिनट ही पकाएंगे। और बस यहाँ पर मैंने एक से डेढ़ मिनट और पका लिया इसको और हमारा kali mirch chicken with white gravy बनकर तैयार है। और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना क्रीमी बना है और बहुत ही अच्छा बनता है और बनाने में बेहद आसान भी होता है। आपने देखा ही इसको बनाना कितना आसान था, कितना इजीली और क्विकली हमने इसको बनाकर तैयार कर लिया।
तो चलिए अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना क्रीमी टेक्सचर का एकदम वाइट ग्रेवी के साथ हमारा kali mirch chicken with white gravy बनकर रेडी है। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाना आसान भी होता है। बहुत सारे हम इसमें मसाले भी नहीं यूज़ करते हैं तो ये बहुत स्पाइसी भी नहीं होता है। बहुत माइल्ड सी ग्रेवी होती है जो कि काफ़ी रिच ग्रेवी है और किसी भी पार्टी में, किसी भी ओकेज़न में आप इसको बना सकते हैं, आपको बहुत पसंद आएगा। ऊपर से मैं इसमें थोड़ी सी काली मिर्च और छिड़क रही हूँ जिससे कि इसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हांस हो जाएगा। और आप इसको अपनी पसंद की रोटी, नान, कुलचे या फिर पराठे से सर्व करिए, आपको बहुत पसंद आने वाला है। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।